प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? तो आज हम एक प्यारी सी कविता करेंगे, झूला। लेकिन उससे पहले मैं आपसे कुछ प्रश्न पूछना चाहती हूँ। क्या आपने कभी झूला देखा है? क्या आपने झूला झूला है? कहाँ झूला है? किसी पेड़ पर या आपके घर में झूला लगा है या किसी पार्क में आपने झूला झूला है? आपको झूला झूलना कैसा लगता है? तो चलो आज हम अपनी कविता झूला पढ़ते हैं। अम्मा आज लगा दे झूला, अम्मा आज लगा दे झूला। इस झूले पर मैं झूलूँगा, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर आसमान को मैं छू लूँगा। अम्मा आज लगा दे झूला, अम्मा आज लगा दे झूला। इस झूले पर मैं झूलूँगा, इस पर चढ़कर ऊपर बढ़कर आसमान को मैं छू लूँगा। अम्मा आज लगा दे झूला। झूला झूल रही है डाली, झूला झूल रही है डाली, झूल रहा है पत्ता पत्ता, झूला झूल रही है डाली, झूल रहा है पत्ता पत्ता। इस झूले पर बड़ा मजा है, इस झूले पर बड़ा मजा है। चल दिल्ली ले चल कलकत्ता, चल दिल्ली ले चल कलकत्ता, अम्मा आज लगा दे झूला, अम्मा आज लगा दे झूला। झूल रही नीचे की धरती, झूल रही नीचे की धरती, उड़ चल उड़ चल उड़ चल उड़ चल, झूल रही नीचे की धरती, उड़ चल उड़ चल उड़ चल, उड़ चल उड़ चल उड़ चल। बरस रहा है रिम झिम रिम झिम, बरस रहा है रिम झिम रिम झिम, उड़कर मैं लूटू दल बादल, उड़कर मैं लूटू दल बादल। अम्मा आज लगा दे झूला, अम्मा आज लगा दे झूला। तो कैसी लगी बच्चों ये कविता आपको? और इसी प्रकार आप इस कविता को गाओगे। इसके बाद हम कुछ अभ्यास करेंगे। अभ्यास कार्य में क्या है? अभ्यास कार्य में देखो झूले ही झूले। बताओ इनमें किन चीजों पर तुम झूले की तरह झूल सकते हो? क्या तुम टायर पर झूल सकते हो जैसे तुम झूले पर झूलते हो? नहीं, हम टायर को अपने हाथ से घुमा सकते हैं इधर उधर, लेकिन हम उस पर झूल नहीं सकते। दरी, जो नीचे दरी बिछाते हैं, क्या आप उस पर झूल सकते हो? नहीं।
फाटक, हाँ हम फाटक को पकड़कर आगे पीछे आगे पीछे झूल सकते हैं, तो फाटक पर हम झूल सकते हैं। झाड़ू, झाड़ू पे तो हम नहीं झूल सकते। डाली, हाँ डाली पकड़कर हम झूला झूल सकते हैं। पैर वाला झूला, अपनी माँ के पैरों में पैर वाला झूला भी हम झूल सकते हैं। उसके बाद मेज, मेज पर हम नहीं झूल सकते। अगर हम झूलते हैं तो हम गिर जाते हैं और हमारे मम्मी पापा हमें डांटते हैं। अलमारी, नहीं अलमारी में हमें नहीं झूलना चाहिए। ठीक है, तो मेज पर आप झूल तो सकते हो लेकिन गिरने का डर रहता है, तो मेज पर हमें झूलना वैसे तो नहीं चाहिए। ठीक है, उसके बाद क्या है, मुझे डैश पर झूलने में मजा आता है। किस पर झूलने में आपको मजा आता है? माँ के पैर पर आता है मजा, पैर वाला झूला, हाँ। और मुझे डैश पर झूलने में डर लगता है। किसमें आपको झूलने में डर लगता है? डाली पर, क्योंकि डाली में अगर हम झूल रहे हैं और नीचे गिर जाएँगे तो हमें चोट भी लग सकती है। मुझे डैश पर झूलने पर डांट पड़ती है। मेज पर झूलने पर और फाटक पर भी झूलने पर कभी-कभी हमें डांट पड़ती है। कोई हमें देख लेता है तो बोलता है नीचे उतरो और इस पर झूलना बंद करो वरना तुम गिर जाओगे, तुम्हें चोट लग जाएगी, है ना बच्चों। उसके बाद ये देखो, यहाँ पर तुमने इन जगहों पे, ये अलग-अलग जगह है जहाँ पर आपने झूले झूले होंगे, है ना। जैसे कि मेला, स्कूल, पार्क, घर का आँगन, बगीचा। तो आपको चित्र देखना है और चित्र के नीचे लिखना है कि ये कौन सी जगह है। ठीक है, जैसे ये मेला बना हुआ है, ठीक है, घर का आँगन, ये पार्क है, ये घर का आँगन है, है ना, बगीचा। तो ये सारे चित्र को देखकर आपको उसके नीचे लिखना है। आगे बढ़ते हैं, मिलाओ, यहाँ पे आपको मिलान करना है। ये देखो यहाँ पे पेड़ बना है, गठरी बनी है, एक ठेला बना है और झूला बना है। तो ठेला जहाँ बना है उसको उससे मिलाओगे, झूला झूले से, पेड़ पेड़ से मिलाओगे और गठरी को गठरी ये है और ये ठेला बना है। ठीक है, तो उसको आपको क्या करना है, मिलाना है, मिलान करना है। पेड़ को पेड़ से, गठरी को गठरी से, ठेला जो है ठेले से और झूला झूले से मिलान करना है। खाली जगह भरो और फिर छुपने की इन जगहों पर बच्चों के चित्र बनाओ। देखो आपको क्या करना है, ये जो चित्र बना है वो बनाना है और उसके बाद बच्चों के चित्र बनाने हैं। जैसे कि ये पेड़ है, पेड़ के पीछे आप छुपते हो, है ना, टेबल के नीचे या मेज, मेज के नीचे, तो यहाँ पे भी आपको चित्र बनाना है एक बच्चे का, नीचे मेज के नीचे बनाना है, ये पेड़ के पीछे, चारपाई के नीचे और ये क्या बना है? ये है पार्क और घास बनी है, है ना? तो घास के पीछे फिर ये भी आपको लिखना है और बनाना है। उसके बाद आगे बढ़ते हैं। ये देखो पकड़म पकड़ाई, यहाँ पर भी आपको क्या करना है, ये जो वर्ण दिए गए हैं उसको चित्रों से मिलाना है। जैसे ठ, म और छ, है ना? म, मछली में म भी आता है और छ भी आता है। ऐसे ही अनार बना है, अनार में क्या आता है? अ आता है, न आता है, तो इनको आप मिलाओगे। उसके बाद अलमारी, अ और ल भी आता है, अलमारी, म भी आता है, तो अ और म अलमारी से मिलाओगे। ठीक है। उसी प्रकार ठेला, तो ठ, ठेला में ठ आता है। नाव, तो न और नल में भी न आता है, नल। ठीक है, तो उसे आपको मिलाना है। ऊपर बनी चीजों के नाम उन अक्षरों के नीचे लिखो जो उनमें आते हैं। जैसे कि छ, मछली में आता है छ, है ना? ऐसे ही म, म मछली, ऐसी अ, अनार, न से क्या होता है? नब और नाव, ठ से ठेला और छ से छाता और गठरी, गठरी में भी ठ आता है। ठीक है। यहाँ मछली दो बार लिखा गया है, क्या किसी और चीज का नाम भी तुमने दो बार लिखा है? बताओ आपने। जैसे कि मछली में दो बार लिखा है क्योंकि मछली में छ भी आता है और म भी आता है। ऐसे ही क्या आपने किसी में दो बार ऐसे शब्द लिखे हैं? बताओ ऐसा कौन सा शब्द है? ठीक है, तो और ये कविता आपको बहुत अच्छी कविता है, दोबारा उसी प्रकार आपको ये पढ़नी है, झूला। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें।